नमस्कार, मैं हूं आपके साथ Abhishek pundir. कोई भी राजनीतिक पार्टी हो, कोई भी सरकार हो, सत्ता में हो या बाहर हो, वो अक्सर दो मोर्चों पर लड़ाई जरूर लड़ती है। एक मोर्चा सतह के ऊपर होता है जो दिखाई देता है, और एक मोर्चा सतह के नीचे होता है जो कभी-कभी दिखाई देता है, और जब वो दिखाई देता है तो राजनीतिक पार्टी हो या फिर सत्ता हो, उसमें बवाल मचना तय है। सत्ता के ऊपर जो लड़ाई होती है, मान लिया अगर आप एग्जाम्पल के तौर पर लें, BJP की बात करें तो BJP के सतह के ऊपर जो लड़ाई है वो सीधे तौर पर विपक्ष के साथ है, और अंदरूनी तौर पर सतह के नीचे जो लड़ाई है वो पार्टी के भीतर है, जो घमासान मचा है उत्तर प्रदेश में। आपने देखा पिछले दिनों किस तरीके से मोर्चेबंदी हुई, खेमेबंदी हुई, बाड़ेबंदी हुई। लखनऊ से दिल्ली, दिल्ली से लखनऊ, तमाम नेताओं का आना जाना लगा रहा। दस दिन तक दिल्ली के तमाम बड़े नेता लखनऊ में रहे और उसके बाद क्या कुछ निष्कर्ष निकला वो तो फिलहाल सबके सामने है। उत्तर प्रदेश की लड़ाई अभी शांत है, किसी की तरफ से कोई बयानबाजी नहीं आ रही है, लेकिन अब दिल्ली में भी खेल हो चुका है और modi की कैबिनेट में खेल हुआ है। कहा जा रहा है कि नितिन गडकरी जो अक्सर प्रधानमंत्री modi से खफा बताए जाते हैं, अब वो इतने खफा हैं कि जो सतह के नीचे लड़ाई थी अब वो लड़ाई सतह के ऊपर आ गई है। आपको याद होगा कि अभी पिछले दिनों नितिन गडकरी ने एक चिट्ठी लिखी थी निर्मला सीतारमण को, जिसमें कहा गया था कि जो हेल्थ पॉलिसीज होती हैं, मेडिकल पॉलिसीज होती हैं, उन पर जो 18% जीएसटी सरकार लेती है उसे खत्म कर देना चाहिए। हालांकि नितिन गडकरी ने ये मांग कोई पहली बार नहीं की थी, इससे पहले भी तमाम एनजीओ, तमाम संगठन इस बात की मांग कर चुके थे, तमाम राज्य इस बात की मांग कर चुके थे कि जो हेल्थ इंश्योरेंस पर जीएसटी लिया जाता है वो 18% से घटाकर 5% कर दिया जाए। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि नितिन गडकरी जो सड़क एवं परिवहन मंत्री हैं, बहुत बेबाकी से वो अपनी बात को रखते हैं और अपने काम के लिए जाने जाते हैं, ज्यादा बोलते नहीं हैं और विपक्ष के नेता भी अक्सर उनकी तारीफ करते हैं। अब आप देखिए कि सदन में राहुल गांधी के पास या विपक्ष के पास मुद्दे लगभग खत्म हो गए थे। जिस एग्रेशन के साथ वो सदन में आए थे और अपने चुनावी प्रचार को उन्होंने वहां शुरू किया था, लगभग जिस तरीके से चुनाव में प्रचार कर रहे थे उसी भाषा का इस्तेमाल उन्होंने सदन में किया था और अब धीरे-धीरे उनके पास मुद्दे खत्म हो गए थे। लेकिन जैसे नितिन गडकरी की चिट्ठी उन्होंने निर्मला सीतारमण को लिखी, एक बार फिर से विपक्ष को मौका मिल गया और विपक्ष सत्ता पक्ष पर हावी हो गया। तो सवाल उठता है कि नितिन गडकरी ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि नितिन गडकरी modi की कैबिनेट में है और कैबिनेट की जब मीटिंग होती है तो अक्सर हर हफ्ते या फिर महीने में दो बार तीन बार ये मीटिंगें होती हैं और सभी कैबिनेट मंत्री आपस में मुलाकात करते हैं। तो क्या Nitin Gadkari face to face Nirmala Sitharaman से इस बारे में बात नहीं कर सकते थे?
प्रधानमंत्री modi से इस बारे में बात नहीं कर सकते थे, या फिर अगर चिट्ठी लिखनी ही थी, चिट्ठी लिखी ही थी तो उसे वो मीडिया में लीक ना करते, वो मीडिया में लीक नहीं होती, बात सरकार तक भी पहुंच जाती। नितिन गडकरी क्या चाहते हैं, निर्मला सीतारमण उस पर काम भी करने पर विचार कर सकती थी। लेकिन यहां सवाल एक और है और बहुत बड़ा सवाल है, और सवाल यह है कि जिस जिस जीएसटी को हटाने की बात कर रहे हैं नितिन गडकरी, वो निर्मला सीतारमण के हाथ में है ही नहीं। दरअसल वो काम है जीएसटी काउंसिल का, और इस जीएसटी काउंसिल का के जो सदस्य हैं वो सभी राज्य इसके सदस्य हैं और सभी राज्य मिलकर इस फैसले को ले सकते हैं। टू थर्ड राज्यों का बहुमत होता है और वन थर्ड इसमें केंद्र सरकार का बहुमत होता है। नितिन गडकरी अगर इस बारे में बात करना चाहते थे तो वो सीधा जीएसटी काउंसिल को चिट्ठी लिख सकते थे और जीएसटी काउंसिल से इस बारे में जवाब मांग सकते थे, फिर कैबिनेट में इस पर डिस्कस कर सकते थे, केंद्र सरकार अपना समर्थन करती और उसके बाद राज्य अगर समर्थन नहीं करते या फिर केंद्र का जो वन थर्ड पोर्शन है, वन थर्ड बहुमत जो केंद्र का है, अगर उस पर बहुमत नहीं मिलता इस मामले पर, तब नितिन गडकरी उस चिट्ठी को रिवील कर सकते थे, लीक कर सकते थे। तो अब ऐसा कहा जाने लगा है दिल्ली की राजनीति में कि यूपी में केशव प्रसाद मौर्य और दिल्ली में नितिन गडकरी दोनों ही संघ से निकले हुए नेता हैं, दोनों ही संघ के बड़े करीबी बताए जाते हैं। नितिन गडकरी के के साथ ऐसा बताया जाता है कि आरएसएस का एक बड़ा धड़ा नितिन गडकरी के साथ है, खुद नागपुर से आते हैं, आरएसएस का कार्यालय भी नागपुर में है और आरएसएस और BJP के बीच जिस तरीके की तनातनी लोकसभा चुनाव के बीच से शुरू हुई थी वो जग जाहिर है। हालांकि जेपी नड्डा ने अभी बयान दिया सदन में और उसमें वो आरएसएस की तारीफ करते हुए नजर आए, लेकिन शायद अब तक बहुत देर हो चुकी है। तो क्या उत्तर प्रदेश और दिल्ली में कोई खेल किया जा रहा है? क्योंकि उत्तर प्रदेश में सबसे लोकप्रिय नेताओं की अगर बात करें तो yogi आदित्यनाथ से लोकप्रिय नेता कोई है नहीं। दिल्ली की अगर बात करें तो प्रधानमंत्री modi देश भर में लोकप्रिय हैं, गृह मंत्री अमित शाह बहुत लोकप्रिय नेता हैं और साथ ही नितिन गडकरी भी बहुत लोकप्रिय नेता हैं। तो क्या कोई चक्रव्यूह अंदर ही अंदर बुना जा रहा है? क्योंकि एक तरफ देश का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है, वहां केशव प्रसाद मौर्य मोर्चा खोले हुए थे और अब जो नितिन गडकरी और प्रधानमंत्री modi के बीच की जो खटपट है वो भी अब तकरीबन तकरीबन सतह के ऊपर आ गई है, उस बारे में भी अब कोई दो राय नहीं रह गई है। तो अब बड़ा सवाल यह है कि इतने बड़े खेल की क्या भनक प्रधानमंत्री modi को नहीं लगी, और अगर इतने बड़े खेल कोई बड़ा खेल हो रहा है, आरएसएस इसके पीछे कुछ कर रहा है, तो क्या प्रधानमंत्री modi को इसकी भनक लग चुकी है और उसके लिए कोई तैयारी की जा रही है, कोई काम किया जा रहा है? लेकिन नितिन गडकरी जैसे समझदार मंत्री और जिस तरीके से अपने काम को अंजाम देते हैं, वो इसीलिए अपने काम की वजह से देश भर में लोकप्रिय हैं।
और उनसे इस बात की उम्मीद नहीं की जा रही थी कि नितिन गडकरी इस तरीके का, इस तरीके की चिट्ठी लिखेंगे और वो रिवील करेंगे। हालांकि वो खुद बहुत समझदार नेता हैं और जानते हैं कि उन्हें क्या कुछ करना है। तो अब देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले वक्त में दिल्ली में और यूपी में क्या कुछ होता है। एक तरफ केशव प्रसाद मौर्य और दूसरी तरफ नितिन गडकरी। तो समस्याएं एक तरफ विपक्ष को लेकर भी है, बहुमत नहीं मिला, 240 सीटों पर इस बार सिमट गए। दूसरी तरफ बांग्लादेश का मुद्दा भी इस वक्त छिड़ा हुआ है और उसके ऊपर से अंदरूनी जो घर की लड़ाई है वो क्या प्रधानमंत्री modi के लिए मुश्किल का कारण बन सकती है। आपकी इस पूरी खबर पर क्या कुछ राय, कमेंट कर जरूर बताएं। नमस्कार।